आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर द्वारा संचालित ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। पाठ मीठे बोल। प्रथम भाग में हमने पढ़ा था कि एक खरगोश था, वह घूमता घूमता बाजार गया। एक दुकान पर उसे गुड़ की भेलियाँ दिखाई दी। वह उससे लेने के लिए विचार करता है, लेकिन उसके मन में विचार आता कि मैं चोरी कर लूँ। लेकिन कुछ देर बाद उसके मन में विचार आता कि मैं गुड़ दुकानदार से मांग लूँ तो वह मुझे खाने के लिए दे देगा। और फिर वह दुकानदार के सामने जाता है और क्या कहता है, उस गतांक से आगे हम आज कहानी का अध्ययन करेंगे। वह दुकानदार के पास जाता है, यानी खरगोश दुकानदार के पास नज़दीक जाकर बोलता है कि आप दयालु हैं, यानी बहुत ही विनम्र और सभ्य भाषा बोलता है। दयालु यानी दया करने वाले, दानी है यानी जीवों पर दया, जीव पर दया करते हैं, दानी है यानी दान भी करते हैं। आपका कारोबार बढ़े, यानी जो आपका ये व्यापार है, दुकानदारी है, ये हमेशा वृद्धि करे। क्या आप मुझे थोड़ा खाने के लिए गुड़ दे सकते हैं? उसने बहुत ही सभ्य भाषा और अच्छी भाषा में उस दुकानदार से निवेदन किया। जब दुकानदार ने खरगोश की बात सुनी तो वो बहुत ही अत्यंत खुश हो गया, यानी प्रसन्न हो गया और उसने उस विनम्रता भरी बातें सुनकर उसे खुश होकर गुड़ दे दिया। खरगोश खुशी से उछलता हुआ जंगल की तरफ भागा और वह पेड़ के नीचे बैठकर गुड़ खाने लगा। यानी जब अपन को मन चाहिए चीज़ें प्राप्त हो जाती हैं तो हम भी खुशी के मारे हमारे पैर ज़मीन पर नहीं टिकते। तो खरगोश भी गुड़ प्राप्त करने के बाद खुशी से उछलता हुआ जंगल यानी वन की तरफ भागा जहाँ से वो आया था, और वहाँ जाकर एक पेड़ के नीचे यानी एक वृक्ष के नीचे बैठ के नहीं बैठकर और गुड़ खाने लगा। अब आगे क्या होता है देखिए, इतने में एक वहाँ एक लोमड़ी आ गई। जैसे कि हमने पिछले अंक में पढ़ा था कि लोमड़ी बहुत ही चालाक जीव होती है, और जैसे लोमड़ी को खरगोश ने देखा तो खरगोश ने जो गुड़ खा रहा था वो अपने पीछे छिपा लिया। लोमड़ी बहुत चालाक थी, उसने खरगोश को गुड़ खाते हुए देख लिया था और वह पास आकर बोली कि तुम गुड़ कहाँ से लाए हो, बताओ, नहीं तो मैं तुम्हें मार डालूंगी। यानी उसने बहुत ही खरगोश को डराते हुए धमकी भरे अंदाज में कहा।
खरगोश ने कहा, खरगोश उस लोमड़ी की बातें सुनकर बहुत ही डर गया, क्योंकि लोमड़ी ने उसको बहुत ही धमकी भरी अंदाज में उसको धमकाया। तो उसने कहा कि मुझे मारो मत, मैं बताता हूँ कि बाज़ार में एक दुकान है, उस पर बहुत सारा गुड़ रखा हुआ है, तुम वहाँ जाना और दुकानदार से मांग लेना, वह तुम्हें भी गुड़ खाने के लिए दे देगा, मुझे मारो मत। इतना उसने गुड़ के बारे में लोमड़ी से बताया। इतना सुनकर लोमड़ी बोलती है कि अब मुझे ज़्यादा समझाओ मत, मैं खुद समझदार हूँ, तुम चुप हो जाओ, इसमें तुम्हारी भलाई है। खरगोश की बातें सुनकर लोमड़ी के मन में भी लालच आ गया और वह उस गुड़ को प्राप्त करने के लिए बाजार की ओर चल दी। यानी लोमड़ी के मन में भी लालच आ गया कि यदि खरगोश गुड़ प्राप्त कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकते। जब लोमड़ी बाजार गई तो वहाँ उसने दुकान के ऊपर गुड़ का बहुत सारा ढेर देखा, यानी बहुत भारी मात्रा में, अत्यधिक मात्रा में गुड़ रखा हुआ था। गुड़ को देखकर लोमड़ी सोचने लगी। लोमड़ी ने सोचा कि खरगोश तो मूर्ख है, यानी नादान है, ना समझ है, अज्ञानी है, इतना सारा गुड़ पड़ा और इतना सा थोड़ा थोड़ा गुड़ लेकर और वह खुश हो गया, लेकिन मैं तो उसकी तरह निर्बल नहीं हूँ। यहाँ शब्द थोड़ा लिखने में भूलवश निर्मल लिखा हुआ, यहाँ निर्बल पढ़ा जाए तो यानी निर्बल नहीं हो, यानी निर्बल, निर उपसर्ग लगाए और मूल शब्द है बल, तो निर्बल यानी जिसके अंदर बल नहीं हो, ताकत नहीं हो, कमजोर हो। तो लोमड़ी खरगोश के बारे में सोच रही थी कि वो तो मूर्ख है, नादान है, ना समझ है, लेकिन मैं उसकी तरह निर्बल थोड़ी हूँ, कमजोर नहीं हूँ, और दुकानदार को धमका कर, डरा कर बहुत सारा गुड़ ले लूँगी। ऐसा वो खरगोश के बारे में मन में विचार करते हुए वह ऐसा सोच रही थी बार बार। इससे आगे हम अगले कालांश में कहानी का अध्ययन करेंगे। अभी मैं आपको अभ्यास प्रश्नोत्तर करने के लिए दे रहा हूँ, आप सभी इसको व्यवस्थित अपनी अभ्यास पुस्तिका में करेंगे। पहला प्रश्न बहुउद्देशीय यानी बहुविकल्पीय प्रश्न है। सही उत्तर का क्रमाक्षर कोष्टक में लिखना है। प्रश्न है, खरगोश घूमते घूमते पहुंचा। चार विकल्प दिए हुए हैं, अ में विद्यालय है, ब में बगीचे, स बाजार, तो द गांव। अब इसका जो सही विकल्प होगा, तो इसका सही विकल्प होगा स, बाजार। अगला प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक दो, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। खरगोश एक खालिस्तान के नीचे बैठकर गुड़ खाने लगा। आप सब जानते हैं कि खरगोश कहाँ बैठकर गुड़ खाने लगा था? पेड़ के नीचे। तो रिक्त स्थान में आएगा पेड़। फिर है इसका दूसरा रिक्त स्थान ब, लोमड़ी खालिस्तान लेने के लिए बाजार गई। लोमड़ी क्या लेने के लिए बाजार गई थी? तो रिक्त स्थान में आएगा गुड़। अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक तीन, निम्न प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में देना है। इन प्रश्नों के उत्तर आपको एक शब्द में देना है। प्रश्न है, खरगोश को गुड़ खाते हुए किसने देखा? तो खरगोश को गुड़ खाते हुए लोमड़ी ने देखा था, तो इसका उत्तर होगा लोमड़ी। अगला प्रश्न है इसका दूसरा, दुकान पर किसकी बेलियां रखी हुई थी? तो आप सब जानते हैं कि दुकान पर गुड़ की बेलियां रखी हुई थी। अगला प्रश्न है, लोमड़ी को, लोमड़ी जब गुड़, खरगोश को गुड़ खाते हुए देखा तो उसने किससे क्या कहा? लोमड़ी ने जब खरगोश को गुड़ खाते हुए देखा तो उसने कहा कि तुम गुड़ कहाँ से लाए हो, मुझे बताओ, नहीं तो मैं तुम्हें मार डालूंगी, ऐसा उसने कहा। प्रश्न क्रमांक चार का प्रश्न क्रमांक दो, लोमड़ी खरगोश के बारे में क्या सोच रही थी? तो लोमड़ी खरगोश के बारे में सोच रही थी कि खरगोश तो मूर्ख है, इतना सा थोड़ा सा गुड़ देखकर खुश हो गया। मैं खरगोश की तरह निर्बल और कमजोर नहीं हूँ, मैं दुकानदार को धमका कर बहुत सारा गुड़ ले लूँगी। धन्यवाद।